परिमलहीन पराग दाग सा बना पड़ा है हाँ ये प्यारा बाग खून से सगना पड़ा है ओ प्रिये रितु राज किन्तु तुम धीरे से आना है ये है शोक स्थाल यहां मत शूर मचाल मशूर कवितरी सुबद्रा कुबारी चौहान ने ये कविता आज से सौ साल पहले जलियाँ वाला बाग में शहीद हुए लोगों की याद में लिखी थी इसका शीर शक था जलियाँ वाला बाग में बसंद भारत में अंग्रेजों के आपने वेशिक शासन की यंत्रनाओं और भारती ये सुतंतरता संग्राम से नानियों की कुर्बानी की नुमाइंदगी 1919 में हुए इस कतल आम से अधिक कोई नहीं कर सकता उस समय का पंजाब अंग्रेजों के खिलाफ विद्डोह के जौला मुकी पर बैठा हुआ था एक तरह से पूरा पंजाब राउलिट एक्ट का विरोध करने सडकों पर आ गया था बहुत जर्चित किताब जलियाँ वाला भाग 1919 दरीयल स्टोरी लिखने वाली किश्वर देसाई बताती है राउलिट एक्ट से लोग नाराज क्यों थे गांधी जी ने इसका प्रचार किया कि इसको आप बिलकुल सपोर्ट मत करो और उन्होंने सत्याग्रह मूव्मेंट शुरू की जो उनकी पहली सक्सेसफुल सत्याग्रह मूव्मेंट थी इंडिया में आफरिका से आने के बाद यही कारण था कि जो ब्रिटिश रूलर्स थे खास तोर से जो लेटरन गवनर ओडवायर थे वो नहीं चाहते थे कि गांधी जी पंजाब में आएं और इस तरह के लोगों को भड़काएं वो भी थोड़े से बेचैन थे यह देखके बहुत जरूरी बात अब मैं कहने वाल और आप यह सुनके हरान हो जाएंगे कि वो जो पूरी प्रोसेशन थी राम नामे की उसको एक मुसल्मान ने और्गनाइज की और वो सारे हिंदू मुसल्मान एकठे चल रहे थे सड़कों पे और बोल रहे थे हिंदू मुसल्मान की जै 13 अपरेल 1990 को शाम साड़े पांच बजे अमरसर की सड़कों से होते हुए दो बखतर बंद गाड़ियां जल्यावाला बाग के पास एक सक्री गली के सामने रुकी एक गाड़ी पर ब्रिगेडियर जनरल रेजिनल डायर अपने ब्रिगेड मेजर मारगन ब्रिक्स और अपने दो अंगरक शकों सारजेंट एंडरसन और पीसी के साथ सवार थे जब वो बाग के अंदर घुसे तो बैंक कलर्क ब्रज बैकाल अपनी नजम फरियात पड़ रहे थे डायर ने बिना किसी चेतावनी के वहां पहुचने के तीस सेकंड के भीतर चिला कर आदेश दिया फायर जैसे ही वो पहुचे तो उन्होंने गुर्खास को एक साइड लाइन अप किया बलूचीस को दूसरी साइड और बोला फायर बहुत घना क्राउट था पंदरा बीस हजार लोग उस छे एकर में बहुत उसमें कोई वाइल्ड फायरिंग नहीं थी बड़ी डेलिबरेट फोकस्ट टारगेटेड फायरिंग थी इनके पास जो राइफल्स थी 303 बुलेट्स फायर कर रहे थे और वो ली एन फील्ड राइफल्स थी जिनकी रेंज 3000 घस तक थी तो ये जब 300 फुट तो बिलकुल पॉइंट ब्लैंक हो गई उसके से तो बड़ी एकुरेट फायरिंग थी और बुलेट्स भी ऐसी थी अगर तो वो बड़ी में जाके अगर किसी बोन के साथ टक रहें या किसी औरगन के साथ टक रहें तो एक दम से फट जाती थी ये थे पंजाब के इतिहास पर कई लेक और किताबें लिखने वाले और अमरीका में भारत के रादूत रहे नव्तेज सरना बहुत से लोग भगदर में दब कर मर गए कई जगे एक के उपर एक दस से बारा शवों का अमबार लगता चला गया कभी कभी गोलियां चलनी रुखती तो सिर्फ इसलिए कि सैनिकों को अपनी राइफिलें फिर से लोड करनी होती डायर खुद दौर दौर कर उस तरफ फाइरिंग करने का हुक्म दे रहे थे जहां ज्यादा लोग जमा हो रहे थे बाद में सारजेंट एंडरसन ने जो कि जनरल डायर के बिलकुल बगल में खड़े थे हंटर कमेटी को बताया था जब गोली बारी शुरू ही तो पहले तो लगा कि पूरी की पूरी भीड जमीन पर धराशाई हो गई है फिर हमने कुछ लोगों को उची दिवारों पर चढ़ने की कोशिश करते देखा थोड़ी देर में मैंने कैपटन ब्रिक्स के चहरे की तरफ देखा मुझे ऐसा लगा कि उन्हें काफी दर्द महसूस हो रहा था वो जनरल डायर की कोहनी की आस्तीन पकड़ने की कोशिश कर रहे थे बारती सैनिकों का फायर कंट्रोल और अनुशाशन उच्च कोटी का था डायर के सैनिकों ने लगातार दस मिनट तक गोली चलाई कुल मिलाकर 1650 राउंड चलाए गए प्रती सैनिक 33 राउंड इस तेजी से ये बुलिट्स जाती हैं और इतनी तनी बड़ी है मैंने खुद देखी हुए को तीन साड़े तीन इंच की बुलिट है उसकी नोक इतनी शाप है कि वो फ्लेश, बोन और अगर उसके थुरू कोई तीन चार और भी चीज़ है उसके थुरू भी वो निकल जाएगी वो बैठे हैं सुन रहे हैं स्पीच और वो इधर देखता है लोग गिर रहे हैं खुन से लतपत इधर देखता है, लेफ्ट देखता है, राइट देखता है और उसको बस लोग गिरे हुए और उसको खुछ परिशानी हो रही कि क्या हो रहा है भरपूर सिंग, 13 अपरेल 2019 को सिर्फ चार साल के थे वो अपने दादा के साथ, वो अपने दादा के साथ जलियां वाला बाग गए थे लेकर उनको उस दिन की खटनाएं ता उम्र ग्याद रही बीबी सी से बात करते हुए उन्होंने कहा था लोग बदहवासी में इधर उधर दोड रहे थे जैसे ही गोलियां चलनी शुरू ही, मेरे दादा मुझे उठाकर सेनिकों से दूर की दीवार की तरफ दोडने लगे जब उन्हें लगा कि बाहर जाने का कोई रास्ता नहीं है, उन्होंने मुझे साथ फुट उंची दीवार के पार फेंक दिया नीचे गिरने से मेरी बाहर तूट गई, लेकिन मैं वो कहानी सुनाने के लिए जिन्दा रहा हम उस तकलीफ में भी कई दिनों तक अस्पताल नहीं गए, क्योंकि हमें डर था कि हम पर और जुल्म ना ढाय जाएं लेकिन रतन देवी के साथ जो हुआ उसको सुनकर आज भी दिल काप उड़ता है लैंटर्न दिखाई देरी थी सारी रात, लोग आके अपने अपने रिष्टेदार को ढून रहे थे एक के उपर एक लाश लगी हुई थी, तो लाशों को निकालना, उसमेंसे लोगों को अपने लोगों को ढूनना, रात को और बहुत लोग अपने ही जखमों से खाहिल हो गए रात भर, चिलाते, रोते, पानी की आवाज, क्योंकि जब खून निकलता है, आपको पानी के लिए आप तरसते हो और एक जो मैंने खास इसमें डाला है, वो रतन देवी का जो आई विटनिस अकाउंट है, जो बिचारी अपने पती की लाश के पास, वो तो मर गए थे, उनकी लाश के पास ही सारी रात उन्होंने गुजारी, और वो खुद कहती है, कि वो जो रात मैंने गुजारी, इट तो मैं इधर ही रहना और वो कहती है, उसको मैं कहां जाओंगे, मैं तो इधर ही रहूंगी सारी रात, उसकी आँखों के सामने ही वो अपनी जान दे देता है, सुबा होते होते मानव रत की बू सुंकर आवारा कुट्टे वहां किचे चले आए थे, और सिर के उपर चीले म इंटेग्रेट होने लगी, अगले दिन जब लोग जाते हैं, वो जो वल्चर्ज हैं, जब नीचे चीले आती हैं तो वो उनकी पगड़ियों पे को भी नोचने की कोशिश करते हैं, और जो अगले दिन जब फ्यूनरल्स होते हैं, लोगों को याद है, उन्होंने बाद में शुरू हो गई, तो उन्होंने इसकी चांच के लिए हंटर कमिटी का गठत किया, नफदेच सरना बताते हैं, जब बहुत एंबारिसमेंट होने लग गई, क्योंकि रियूमर्स और न्यूज आने लग गई, जब मार्शलो हट गई, अंग्रेजों ने फिर एक लॉर्ड को उन्होंने कुछ, कुछ नहीं कहा, जब यह रिपोर्ट लंदन तक पहुंची, प्रिटिश गवर्मेंट ने डिसाइड किया, कि यह जो डिसिशन गवर्मेंट विंडिया ने लिया है, कि डायर को रिजाइन करना पड़े, और उसको कोई इंडिया में अपॉइंटमेंट ता, वो गलत है, लेकिन हाउस अव लॉड्स ने इसको ओवर्टरन करते, हाउस अव लॉड्स ने गवर्मेंट को बोला कि आपने बे इंसाफी करी है डायर के साथ, इस आदमी ने तो हमरा इंडियान एंपायर सेव किया है, जो कंसरवर्टिव फैक्शन राइट विंग था उन्होंने एक फंड भी शुरू किया, जिसमें 26,000 पाउंट उस समय के इकठे किये गए, हंटर कमिटी ने माना कि इस फाइरिंग में कुल 389 लोग मारे गए, लेकिन मरने वालों की संख्या इस से कहीं अधिक थी, रात को जब वो अपनी रिपोर्ट भेजता है, ओड़ वा पांसो के करीब पर अंग्रेजों ने उनके साथ 379 का उन्होंने अग्री कर लिया, आई विटनिसेस सब भी कहते हैं कि हजारों की तादाद में लोगों की मौत हुई, और उतने से तीन गुना ज्यादा करीब 4-5,000 तो जखमी हुए थे, और कुछ ऐसे भी थे जो घर जाके मरें, एक atmosphere of fear था, एक environment बना दिया गया था लोगों के लिए, कि अगर आप उस time थे उदर जलियां वाला बाग में, तो आपने गदारी की है, सरकार की against, उसका क्या नतीजा होता, कि आपको पकड़के जेल में डाल दिया चापको कोड़ों से मारा जाता, तो लोग किसी को ब चुप बैठे रहे, हमारी trust ने ये काम किया है, कि जितनी भी फाइले हैं, copses के उपर, हमने सब को count, recount, मतलब 3-4 महीने हमने सिरफ इसी पर research किया, तो अब 502 के, fully confirmed, हमने नाम निकाले हैं, कि कौन मरा था, उसके इलावा, 45 bodies ऐसी थी, जो उदर ही बाग में पड़ी थी, जो unidentified थी, तो 547 is the number that we can give with clear conviction, जनल टायर ने हंटर कमेटी के सामने अपनी इस करतूत का जोरदार बजाओ किया, हंटर कमेटी ने उनसे कुछ मुछिल सवाल पूछे, लेकिन टायर का तर्थ था, कि अगर वो भीड पर गोली नहीं चलाते, तो वो उनके उपर हमला कर देती, क्या आपको खयाल नहीं आया कि गोली चलाने से पहले आपको भीड को तितर बितर करना चाहिए था, नई, उस समय नहीं, मुझे लगा कि मेरे हुकम की तामील नहीं की गई है, मार्शलो का उलंगन हुआ है, और मेरा करतव है कि मैं उन पर तुरंट गोली चलाओ, तो क्या मैं अपने करतव का पला नहीं कर रहा हूँगा, आपने गोली चलाने के बाद घायलों की डॉक्टरी मदद क्यूं नहीं, भीड इतनी जादा थी कि अगर वो बिना हत्यारों के भी हम पर हमला करते, तो मेरी चोटी टुकड़ी उनके सामने टिक नहीं सकती थी, मैं भीड को अंग्रेजों के बीच जो दूरी पैदा हुई, उसे कभी पाटा नहीं जा सका, और 28 साल बाद अंग्रेजों को हमेशा के लिए भारत छोड़ कर जाना पड़ा, महत्मा गांदी थे, 1919 तक वो बहुत बड़े सपोर्टर थे ब्रिटिश के, वो समझते थे जो अंग्रेज सर मैं इनको सपोर्ट नहीं कर सकता और उन्हेंने काफी लिखा भी इसके बारे में और अपने सारे मेडल्स वापिस कर दिये, रबिंदर ना टगोर ने अपनी नाइट हुड वापिस कर दी, उससे क्या हुआ कि देश में ये बात पहल गई, कि एक दराड आगई है अब ब्रि तडप कर व्रिद मरे है गोली खा कर, शुष्क पुष्क कुछ महागिरा देना तुम जा कर, ये सब करना किन तुम्यामत शोर मचाना ये है शोकस्तान बहर धीरे से आगई, पेहन फदेल बी-बी-सी